हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम फिर से बनाएँगे एक और नई डिज़ाइन का doormat. बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा doormat आपको मैं बना करके बताऊँगी। तो जिसके लिए मैंने ये दो पार्ट इस तरह से बनाए हैं और ये दो पत्तियाँ बना ली हैं। तो ये मैं आपको मैरून कलर से बनाकर बताऊँगी। इस तरीके से मैंने ये बनाई है। हम इसे पुरानी साड़ी और चुन्नी से भी बना सकते हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए हम यहाँ पे इस तरह से सोलह फंदे डाल लेंगे। तो ये मैंने सोलह फंदे यहाँ पे डाले हुए हैं। अगर आपको इससे बड़ा बनाना है तो आप यहाँ पे अठारह, बीस, बाईस इस तरह से जोड़े में फंदे यहाँ पे डाल लेंगे। तो फंदे डालने के बाद देखिए हम पहली सिलाई से ही पहला फंदा उतार लेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। पहली सिलाई को ही हम इस तरह से बनाएंगे। पहली सिलाई से ही हम इसमें दो दो फंदे छोड़ेंगे। तो देखिए दो फंदे हम यहाँ पे इस सिलाई में छोड़ देते हैं और यहीं से हम सिलाई को पलट लेते हैं। तो देखिए ये हमने दो फंदे यहाँ पे छोड़ दिए हैं और इस सिलाई को हम पूरा इसी तरीके से बना रहे हैं। तो देखिए ये हमने पूरी सिलाई को बना लिया है। हम फिर से सीधी सिलाई पर हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला फंदा हमें पूरी पत्ती बनाने के लिए या कली बनाने के लिए इसी तरह से उतारना है और आगे के फंदों को हम उल्टा उल्टा ही इसी तरीके से बना लेंगे। तो देखिए दो फंदे हम अब की सिलाई पे छोड़ेंगे। दो हमने पहली सिलाई पे छोड़े थे, दो अब की सिलाई पे छोड़ते हैं। तो ये देखिए हमने दो फंदे यहाँ पे फिर से छोड़ दिए हैं। हम सिलाई और धागे को पलट लेंगे और इधर की सिलाई को पूरा इस, इस इसी तरीके से बनाएंगे।
तो यहाँ पे देखिए हमने ये दो सिलाइयाँ, दो दो बार दो दो फंदे छोड़ दिए हैं। तो इसी तरीके से हमें यहाँ पे चौदह फंदे छोड़ने हैं। ये देखिए दो फंदे छोड़ के यहाँ तक हम इसी तरीके से दो दो फंदे हर सिलाई पे छोड़ेंगे। तो चलिए हम बना लेते हैं इस कली को इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने इस तरीके से एक कली यहाँ से बना ली है। ये देखिए ये वाली यहाँ से यहाँ तक, तो ये हमने एक कली यहाँ से यहाँ तक बनाई है। अब हम इसके बाद यहाँ पे दूसरा कलर लगा देंगे। तो इस फंदे को उतार के देखिए हम इस धागे को इस तरह से पलट लेंगे, इसे दोबारा इस सिलाई में डाल देंगे। तो अब देखिए हम यहाँ पे दूसरा कलर लगाएंगे। देखिए ये हमने दूसरा कलर लगा दिया है। अब ये हमारे जितने भी छोड़े हुए फंदे हैं इन्हें एक साथ हम बना लेंगे। देखिए हमने सारे फंदे इसी कलर से बना लिए हैं। अब देखिए हम इस सिलाई को भी पूरा उल्टा उल्टा इसी तरीके से बना लेते हैं सीधी तरफ से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सीधी सिलाई बना ली है, हम फिर से उल्टी सिलाई पर हैं। तो यहाँ पे देखिए हम फिर से इसी तरीके से फंदे छोड़ना शुरू करेंगे जिस तरीके से हमने नीचे बनाए हैं। पहले फंदे को हम इसी तरीके से उतारेंगे, धाग अपनी तरफ करेंगे। अब हम इस सिलाई से फिर से इसी तरीके से फंदे छोड़ना शुरू करेंगे जिस तरीके से हमने इसमें छोड़े थे। तो देखिए हम दो फंदे दो फंदे इस सिलाई में छोड़ देते हैं, यहीं से हम पलट लेंगे। तो इस सिलाई को हम पूरा इसी तरीके से बनाएंगे। तो चलिए हम बना लेते हैं इसे पूरा।
तो इसी तरीके से तरीके से हमारी सारी कलियाँ बनेंगी। हमें इसमें पाँच कली बनानी है। इसे बनाने के बाद हम फिर से महरून कलर को लगा देंगे, जिस तरीके से हमने यहाँ पे ये लगाए हैं। तो चलिए हम बना लेते हैं इसे पूरा इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हम पांच पत्ती यहाँ पे बना चुके हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये पांच पत्ती हमने बना ली है। और ये देखिए, ये हमारे पांचवी पत्ती पत्ती में छोड़े हुए फंदे हैं। इन्हें हम अब एक साथ बंद कर देंगे। इस तरह से दो का एक करते हुए घटा घटा देंगे। आप इन्हें एक सिलाई बना कर के भी बंद कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक सिलाई नहीं बनाई है। तो इसी तरह से हम सारे फंदों को घटा लेते हैं। तो देखिए हमें इस तरह की एक पत्तियाँ और बनानी है। तो चलिए मैं बना लेती हूँ एक पत्ती और इस तरह की। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी दो पत्तियाँ इस तरह की बनकर तैयार हो गई हैं। तो अब देखिए, अब हम इस वाले पार्ट को बनाएंगे। तो ये हमने किस तरह से बनाया है, तो चलिए बनाते हैं हम इस तरह से। तो इसे बनाने के लिए हम इसमें एक नोट एक नोट लगाएंगे। एक नोट लगाने के बाद यहाँ पे देखिए हम दोनों तरफ से फंदे यहाँ बढ़ाएंगे। ये देखिए सिलाई के ऊपर से ऊन को लपेटते हुए, और इसी तरह से हम दूसरी तरफ से फंदे बढ़ाएंगे सिलाई के ऊपर से लपेटते हुए, और इधर से भी दे देखिए सिलाई के ऊपर से ऊन को लपेटते हुए। तो यहाँ पे हमें इसी तरीके से फंदे बढ़ाते हुए जाना है दोनों तरफ। तो हम दोनों तरफ इसी तरह से फंदे बढ़ाएंगे इसमें। तो हम चलिए इसमें इसे बना लेते हैं इसी तरह से फंदे बढ़ाते हुए। हमें इसमें नौ सलाइयाँ बनानी है दोनों तरफ से फंदे बढ़ाते हुए। तो चलिए मैं बना लेती हूँ नौ सलाइयाँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने नौ सिलाई बना ली है। नौ सिलाई बनाने के बाद देखिए यहाँ पे हम इसमें दूसरा कलर लगाएंगे। तो इस सिलाई को पूरा हम इसी कलर से बनाएंगे।
तो चलिए हम बना लेते हैं इस सिलाई को पूरा इसी कलर से। तो देखिए नौ सिलाई बनाने के बाद एक सिलाई हम पूरी दूसरे कलर से बना लेंगे इस, इसी तरीके से। अब इसके बाद हम यहाँ पे देखिए दो का एक करके दोनों तरफ से फंदे हम इसी तरह से घटाएंगे। जिस तरह से हमने दोनों तरफ से एक एक फंदे बढ़ाए थे, अब हम दोनों तरफ से, सॉरी, दोनों तरफ से हमने फंदे बढ़ाए थे, अब हम दोनों तरफ से फंदे यहाँ पे घटाएंगे इसी तरीके से। तो चलिए हम बना लेते हैं इसी तरीके से दोनों तरफ से फंदे बढ़ाते हुए, सॉरी घटाते हुए। लास्ट में हमारा एक फंदा रह जाएगा। तो चलिए हम बना लेते हैं इसे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा इस तरह से बनके तैयार हो गया है। हमें एक और पार्ट इस, इसी तरीके से बनाना है। तो चलिए हम बना लेते हैं एक और पार्ट। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा दूसरा पार्ट भी बनकर तैयार है। अब हमारे ये दो दो पार्ट इस तरह से बन गए हैं। तो हम इन सब का अब एक प्यारा सा doormat बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए किस तरह से हम इन सब का doormat बनाएंगे। तो सबसे पहले हम देखिए इन वाले पार्टों को एक साथ जोड़ेंगे। तो देखिए हम इस तरह से आमने सामने रख के इन्हें एक साथ हम इसे जोड़ लेंगे। तो चलिए हम इन सबको एक साथ जोड़ लेते हैं। सिलाई हमें उल्टी तरफ से लगानी है। ये देखिए इस तरह उल्टी तरफ से रखते हुए हम इनमें सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए एक साथ हम इन सबको सिल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे पार्ट जुड़कर तैयार हो गए हैं। अब हम इनमें इन कलियों को जोड़ेंगे। तो देखिए एक कली हम इस तरह से इधर लगाएंगे और एक कली हम यहाँ पे और एक कली इधर और एक इधर। तो हम चारों तरफ इन कलियों को सिलेंगे। तो एक सिलाई हमें यहाँ से यहाँ तक लगानी है, एक, एक यहाँ से यहाँ तक और एक यहाँ से यहाँ तक। इस तरह से हम इन चारों कलियों को इसमें सिलेंगे। तो सिलाई हमें उल्टी तरफ से ही लगानी है। तो चलिए हम सिल लेते हैं इन चारों पत्तियों को भी। मैं आपको सिल करके दिखाती हूँ कि ये सिलने के बाद कितना प्यारा लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने इसमें सिलाई लगा ली है। हमने ये चारों पत्तियाँ इसमें सिल दी हैं। तो ये हमारा doormat बनकर तैयार है। तो देखिए बनने के बाद कितना प्यारा लग रहा है और बनाने में तो बहुत ही आसान है। अगर आपको इसे ऐसे ही रखना है तो ऐसे भी रख सकती हैं। अगर आप इसमें बीच में कोई पॉम पॉम्स या फ्लावर लगाना चाहती हैं तो वो भी यहाँ पे लगा सकती हैं इस तरह से।
तो देखिए जिससे ये और भी सुंदर लगेगा। तो प्लीज़ अगर आपको हमारा doormat पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये doormat कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।